जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। बच्चों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इधर एक दो क्लास जो है आपकी ऐसी होगी जिसमें मैं आपका सिर्फ रिवीजन करवाऊँगी, क्योंकि जो आपकी प्रीवियस क्लास में ले चुकी हूँ उसमें बच्चों को बहुत सारे डाउट डाउट थे जिसे मैं क्लियर करना चाहती हूँ। तो पहला डाउट तो आपका था, कुछ बच्चों को वर्ण और वर्ण विचार में थोड़ी सी कंफ्यूजन थी जिसे मैंने आपको रिपीट कराया और उसकी वीडियो बनाकर आपको मैंने सेंड किया है। अब शब्द और शब्द के भेद, इस चैप्टर को लेकर भी बच्चे बहुत ही कंफ्यूजन में रहे हैं। तत्सम, तद्भव, रूढ़, यौगिक शब्द क्या होते हैं ये बच्चों को सही से समझ में नहीं आया। आज मैं आपको शब्द और शब्द के भेद एक बार और रिवाइज करवाऊँगी। उसके बाद से मंडे से आपके नए चैप्टर्स लेकर मैं आपके सामने उपस्थित होंगी। तो आइए देखते हैं कि शब्द, पहले हम देखते हैं कि शब्द किसे किसे कहते हैं। शब्द देखिए, शब्द की डेफिनेशन, विभिन्न ध्वनियों के मेल से बनी रचना शब्द कहलाती है। ठीक है, जब अलग अलग ध्वनियाँ मिलती हैं, जैसे ऊपर एग्जाम्पल में दे रखा है क प्लस अ प्लस ट प्लस ओ प्लस र प्लस ई, ये क्या है? अलग अलग ध्वनियाँ हैं और इन ध्वनियों को मिलाकर एक शब्द की रचना हुई है। तो हम ये भी कह सकते हैं कि ध्वनियों का ऐसा मेल जिसका कोई निश्चित अर्थ होता है वही शब्द कहलाता है। यानी कि ध्वनियों का एक ऐसा मेल हो जिसका कोई निश्चित अर्थ निकलता हो उसे ही हम शब्द कह सकते हैं। यानी कि शब्द का कोई ना कोई अर्थ अवश्य होता है और जिनका कोई अर्थ नहीं होता उन्हें हम शब्द नहीं कह सकते। ठीक है, ये हो गया आपके, ये हो गया आपका शब्द की परिभाषा। आइए अब देखते हैं शब्द के भेद। शब्दों के वर्गीकरण के कुछ प्रमुख आधार इस प्रकार हैं। पहला है स्रोत या उत्पत्ति के आधार पर, सेकंड रचना के आधार पर, थर्ड शब्द विकार के आधार पर और फोर्थ अर्थ के आधार पर। ठीक है, आइए अब देखते हैं स्रोत के आधार पर शब्द भेद। स्रोत के आधार पर शब्द के चार भेद होते हैं। पहला है तत्सम शब्द, दूसरा तद्भव शब्द, तीसरा देशज या देशी शब्द और चौथा विदेशी या आगत शब्द। स्रोत का मतलब हो गया कि शब्द जो है उनका जन्म कहाँ से हुआ, वो कहाँ से निकले हैं। ठीक है, तो पहले हम देखते हैं तत्सम शब्द। संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी भाषा में बिना किसी बदलाव के प्रयोग में लाए जाते हैं, उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं। ध्यान रखना बेटा, तत् तत् मतलब होता है उसके और सम मतलब होता है जैसा, अर्थात उसके जैसा, यानी कि जो शब्द संस्कृत में जैसा है वैसा ही हम प्रयोग करते हैं, उन्हें हम तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे क्षेत्र, ग्राम, पत्र आदि, ये क्या है आपके तत्सम शब्द। अब देखिए सेकंड है तद्भव शब्द। संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी भाषा में परिवर्तित रूप में प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें तद्भव शब्द कहते हैं। यानी कि संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी भाषा में आए हैं परिवर्तन के साथ, उन्हें हम तद्भव कहते हैं। तद का मतलब होता है उससे और भव का मतलब होता है पैदा हुआ, यानी जन्मा हुआ, यानी कि उससे जन्मा हुआ। किससे जन्मा हुआ? संस्कृत से। यानी कि संस्कृत से, संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी भाषा में परिवर्तित होकर आए हैं, उन्हें हम तद्भव शब्द कहते हैं। जैसे खेत, गांव, पत्ता आदि। जब ये तत्सम में थे तो क्षेत्र था, क्षेत्र को जब हिंदी में परिवर्तित हुआ तो खेत हो गया। ग्राम संस्कृत शब्द है, जब ये हिंदी में परिवर्तित रूप रूप लेकर आया तो गांव हो गया। पत्र संस्कृत शब्द है और जब ये हिंदी में परिवर्तित होकर आया तो वो पत्ता के रूप में प्रयोग किया जाने लगा। तो मुझे लगता है कि तत्सम और तद्भव आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। आइए अब देखते हैं थर्ड देशज शब्द। देशज का अर्थ है देश प्लस ज, यानी कि देश में जन्मा। तो देश में प्रचलित आम बोलचाल की भाषा के शब्द जिनका हिंदी में प्रयोग किया जाता है उन्हें देशज शब्द कहते हैं। यानी कि जो है देशज शब्द जो है वो ग्रामीण भाषाओं से भी निकल के आते हैं, यानी कि गांव की भाषाओं से भी निकल कर आते हैं, क्षेत्रीय भाषाओं से भी निकल कर आते हैं, तो उन्हें हम देशज शब्द कहते हैं। जैसे खिड़की, लोटा, थैला, लात आदि, खिड़की, लोटा, थैला, लात आदि। अब आप ध्यान दो, खिड़की, लोटा, थैला, लात, ये जो आपके शब्द हैं, ये ना तो आपके तत्सम में आ रहे हैं, ना तद्भव में। ये ना तो संस्कृत जैसे लग रहे हैं आपको, और ना तो वो संस्कृत से हिंदी में परिवर्तित रूप लग रहा है। तो ये कौन से शब्द हैं आपके? देशज शब्द, ठीक है? अब देखिए विदेशी या आगत शब्द। जो शब्द अरबी, फारसी, तुर्की, अंग्रेज़ी आदि भाषाओं से हिंदी में आए हैं, वे शब्द विदेशी या आगत शब्द कहलाते हैं। आगत का मतलब होता है आया हुआ, यानी कि वे शब्द जो किसी दूसरी भाषा से हमारी हिंदी भाषा में आए हुए हैं, उन्हें हम विदेशी या आगत शब्द कहते हैं। आइए अब देखते हैं रचना के आधार पर शब्द भेद। रचना के आधार पर शब्द के तीन भेद होते हैं। उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर शब्द के चार भेद होते हैं। रचना के आधार पर शब्द के तीन भेद होते हैं। पहला होता है रूढ़ शब्द, दूसरा यौगिक शब्द और तीसरा योग रूढ़ शब्द। आइए पहले देखते हैं रूढ़ शब्द। रूढ़ का क्या अर्थ होता है? प्रसिद्ध। जो शब्द अखंड रहकर किसी विशेष अर्थ में प्रसिद्ध हो जाए, वे रूढ़ शब्द कहलाते हैं। इन शब्दों के खंड करने पर इनका कोई अर्थ नहीं निकलता। यानी कि रूढ़ का अर्थ होता है, ध्यान रखना सिर्फ़ इतना कि रूढ़ का अर्थ होता है प्रसिद्ध। यानी कि कुछ शब्द ऐसे हैं जो बहुत समय से हमारी भाषा में प्रयोग किए जा रहे हैं और अगर हम उससे अलग करें, उसका खंड करें तो उसका कोई भी अर्थ नहीं होगा, इसलिए हम उसे रूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे देखिए, शेर शब्द का खंड करें तो क्या बनेगा? शे प्लस र। तो ये क्या है? ये अर्थहीन खंड है। ना तो इस शे का कोई अर्थ है और ना तो इस रे का कोई अर्थ है। तो ये क्या है आपका? रूढ़ शब्द। ऐसे ही घर घर ले लीजिए, घ प्लस र, ना तो घ का कोई अर्थ निकल रहा है और ना तो र का कोई अर्थ है। तो ये क्या है आपके? रूढ़ शब्द हैं, ठीक है, जिनको अलग करने पर यानी जिनका खंड करने पर कोई अर्थ नहीं निकलता है उसे हम रूढ़ शब्द कहते हैं। ठीक, अब देखिए आगे सेकंड है यौगिक शब्द। अब देखिए यौगिक, ध्यान रखना यौगिक का अर्थ है योग से बनने वाला, यानी कि जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं उन्हें यौगिक शब्द कहते हैं।
यानी कि यौगिक का मतलब क्या हुआ कि दो शब्दों के मेल से बनने वाला शब्द, योग योग से बनने वाला शब्द, जो दो शब्द, जो शब्द दो या दो दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बनते हैं, मेल से बनते हैं, उन्हें हम यौगिक शब्द कहते हैं। और इसमें क्या है, इन दोनों शब्दों के या दो से अधिक शब्द जिससे बन रहे हैं, इन दोनों का कोई ना कोई अर्थ निकलता है। जैसे कि देखिए, पाठ प्लस शाला, पाठशाला, यहाँ पर इस पाठ का भी अर्थ निकल रहा है और शाला का भी अर्थ निकल रहा है, तो क्या हो गया ये पाठ का घर। विद्या प्लस आलय, विद्यालय यानी कि विद्या का घर, विद्या का भी अर्थ है और आलय का भी अर्थ है, आलय मतलब हो गया घर। तो इन दोनों का कोई ना कोई अर्थ निकल रहा है, इसलिए इसे हम यौगिक शब्द कहते हैं। ठीक है, यौगिक शब्द क्या है? जो शब्द दो शब्दों या दो से अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं और दोनों का अर्थ निकलता है, उसे हम यौगिक शब्द कहते हैं। रूढ़ शब्द क्या है? रूढ़ का अर्थ है प्रसिद्ध, और जो शब्द जिसको हम, अगर हम जिसका खंड करें और उसका कोई भी अर्थ नहीं निकलता है, उसे हम रूढ़ कहते हैं। और यौगिक में क्या है? दो शब्द होते हैं या दो या दो से अधिक होते हैं, लेकिन उनके खंड करने पर उसका कोई ना कोई अर्थ जरूर निकलता है। अब देखिए योग रूढ़ शब्द, एक तो यह है योग और रूढ़, यानी कि ये दो दो शब्दों, दो या दो से अधिक शब्दों के योग से योग से तो बना ही बना है, दूसरा वो किसी विशेष अर्थ में प्रसिद्ध भी हो चुका है। जैसे योग रूढ़ का अर्थ है योग प्लस रूढ़, अर्थात यौगिक होते हुए भी, यानी कि दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बनते हुए भी विशेष अर्थ देने वाला, यानी कि जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बनते हैं और किसी और किसी विशेष अर्थ में प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें योग रूढ़ शब्द कहते हैं, जैसे पंकज, जलज, चारपाई आदि। बेटा थोड़ा सा ध्यान देना आप, क्योंकि कुछ बच्चे यौगिक और योग रूढ़ में कंफ्यूज हो जाते हैं। योग रूढ़ भी क्या है? दो शब्दों के योग से बनता है, दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बनता है, और यौगिक भी दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बनता है। लेकिन दोनों में थोड़ा सा अंतर ये है कि योग रूढ़ शब्द जो है वो किसी विशेष अर्थ के लिए प्रचलित हो जाता है, फेमस हो जाता है, प्रसिद्ध हो जाता है। जैसे मैंने बताया पंकज, पंकज में क्या है?
पंक और प्लस ज। जब हम उसका विग्रह करेंगे, सॉरी, जब हम इसका खंड करेंगे तो हम लिखेंगे पंक प्लस ज। पंक का अर्थ होता है कीचड़ और इस ज का अर्थ होता है जन्मा हुआ, यानी कि जो कीचड़ में जन्मा हुआ है उसे हम कहते हैं पंकज। अब पंकज शब्द रूढ़ हो चुका है किसके लिए? कमल के लिए। आप सोचो पंकज शब्द कम कीचड़ में जो है वो तो बहुत सारे कीड़े मकोड़े भी पैदा होते हैं, लेकिन हम सबको पंकज नहीं कहते हैं क्योंकि वो शब्द रूढ़ हो चुका है कमल के लिए, तो इसलिए पंकज का अर्थ हुआ कमल। ओके, अब देखिए जलज। जल मतलब पानी और ज मतलब जन्मा हुआ, तो जो पानी में जन्मा हुआ उसे हमने कह दिया जलज। जलज शब्द किसके लिए रूढ़ हो चुका है? कमल के लिए ही। ठीक है, तो पानी में भी बहुत सारे चीजें उत्पन्न, बहुत चीजें पैदा होती हैं, जन्म लेती हैं, लेकिन हम सबको जलज नहीं कहते। क्यों नहीं कहते? क्योंकि जलज शब्द जो है वो कमल के लिए रूढ़ हो चुका है। ठीक है, चार पाई, चार है पाए जिसके, मतलब जैसे कि चार प्लस पाई, यानी कि जिसके चार पांव है, चार पांव, तो चार पाई, चार पाई शब्द खाट के लिए रूढ़ हो चुका है। हालांकि चार पांव जो हैं वो तो मेज के भी होते हैं, कुर्सियों के भी होते हैं, लेकिन हम सबको चारपाई नहीं कहते। क्यों नहीं कहते? क्योंकि ये शब्द रूढ़ हो चुका है, प्रसिद्ध हो चुका है खाट के लिए, इसीलिए हम इसे योग रूढ़ शब्द कहते हैं। ठीक है, आइए अब देखते हैं प्रयोग के आधार पर। प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद हैं। स्रोत या उत्पत्ति के आधार पर शब्द के चार भेद हैं, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। ठीक है, रचना के आधार पर शब्द के तीन भेद हैं, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद हैं, विकारी और अविकारी। विकारी शब्द जो शब्द लिंग, वचन, कारक तथा काल के प्रयोग के आधार पर परिवर्तित हो जाते हैं उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। ये चार प्रकार के होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। विकारी शब्द कौन से होते हैं? जो किसी भी लिंग के अनुसार, वचन के अनुसार, कारक के अनुसार और काल के अनुसार चेंज होते रहते हैं, उन्हें हम विकारी शब्द कहते हैं। विकारी शब्द चार प्रकार के होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। अविकारी क्या है? विकारी का बिल्कुल अपोजिट है।
वे शब्द जिनमें लिंग, वचन, कारक और काल के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता है, उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। ये चार प्रकार के होते हैं, ये भी चार होते हैं। क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। ये जो है आपको, ये सारी चीज़ें मैं आपको बाद में समझाऊँगी, जब आप मैं आपको अविकारी पढ़ाऊँगी तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। और शायद आपने प्रीवियस क्लास में इस बारे में थोड़ा बहुत तो पढ़ा होगा और मुझे लगता है थोड़ा बहुत आपको याद भी होगा, ठीक है। ये हो गए आपके अविकारी शब्द। आइए अब देखते हैं अर्थ के आधार पर शब्द के भेद। अर्थ के आधार पर होता है पहला एकार्थी शब्द, दूसरा अनेकार्थी शब्द, तीसरा पर्यायवाची शब्द और चौथा विलोम शब्द। ये मैंने आपको, मैं आपको करा चुकी हूँ। एकार्थी, अनेकार्थी, पर्यायवाची, विलोम, ये सब कुछ आप लोगों ने कंप्लीट कर लिया होगा आई थिंक. तो आपको बताती हूँ एकार्थी शब्द क्या होते हैं। एकार्थी शब्द वो होते हैं जिनका सिर्फ एक ही अर्थ होता है, जैसे कि जर्मन, अंग्रेजी, आगरा, मीरा। इसमें जो है अधिकतर व्यक्तिवाचक, इसमें जो है सभी व्यक्तिवाचक संज्ञाएँ आती हैं, ठीक है। जितने भी व्यक्तिवाचक संज्ञाएँ हैं वो सब एकार्थी शब्द के अंतर्गत आती हैं। अनेकार्थी शब्द, जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि जिसका अनेक अर्थ हो, एक से अधिक अर्थ हो, उन्हें हम अनेकार्थी शब्द कहते हैं। जैसे जड़ का अर्थ हुआ मूर्ख, पेड़ की जड़। मित्र का अर्थ हो गया, मित्र मतलब दोस्त भी और सूर्य भी, ठीक है। थर्ड हो गया पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द पता ही आपको, जैसे पानी है, पानी का, पानी को हम जल भी कह सकते हैं, वारी भी कह सकते हैं, पहाड़ को हम पर्वत भी कह सकते हैं और शैल भी कह सकते हैं। विलोम शब्द अपोजिट वर्ड जिसे आप जानते ही हैं, अर्थ का अनर्थ और रात का दिन। तो बच्चों मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको जो है शब्द तथा शब्द के भेद अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। अब मैं आपकी बुक में ही, बुक से ही एक्सरसाइज जो है वो फिल करके मैं आपको सेंड करूँगी और उसे आपको अपनी बुक में ही लिखना है। मैं पेज नंबर बता दूँगी और मैं एक्सरसाइज भी फिल करके आपको भेज दूँगी, आपको सिर्फ लिखना है। अब जो अगली क्लास होगी हमारी, अगली कक्षा जो होगी, उसमें मैं आपसे नए, नए चैप्टर के साथ मिलूँगी, ठीक है। तब तक के लिए आप इसे ध्यान से पढ़ते रहिए और रिपीट करते रहिए। जब तक आप बार-बार कोई चीज ध्यान से पढ़ेंगे नहीं तब तक आपको कुछ भी क्लियर नहीं होगा। इसलिए मैं चाहती हूँ कि मेरे पढ़ाने के बाद आप एक बार जरूर अपनी बुक खोलकर इस चैप्टर को रीड करें। ओके?